इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईफोन में आपको ये नोटिफिकेशन देखने मिला होगा। बहुत से लोग पूछते हैं ये होता क्या है। Emergency SOS your iPhone initiated emergency SOS at 10:41 AM। तो बेसिकली यहाँ पर इसका मतलब क्या है, अगर आप अपने पावर बटन को तीन बार कंटिन्यू, जल्दी जल्दी तीन बार या फिर कंटिन्यू पांच बार प्रेस करते हैं तो emergency SOS emergency service services को, जैसे पुलिस को या फिर एम्बुलेंस को पहुंच जाता है, या फिर आपने कोई कॉन्टैक्ट सेट करके रखा है कोई फ्रेंड का, कोई फैमिली मेम्बर का, तो उसके पास मैसेज चले जाता है कि आप कोई परेशानी में हैं, ठीक है, तो आपको वो कॉल करेंगे, आपके पास आ जाएं। इस वजह से ये होता है। तो अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपली आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं। यहाँ पर आप स्क्रीन टाइम का ऑप्शन देख पाएंगे और यहाँ पर आप कंटेंट प्राइवेसी का ऑप्शन में जाएं। यहाँ पर आप तो यहाँ पर आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और इसके बाद नीचे की तरफ आएं और आपको Emergency SOS दिख जाएगा, इसे ओपन कर लें। अब यहाँ पर देखिए कॉल विद थ्री प्रेसेस, किसी फ़ोन में फाइव प्रेसेस होगा, ये अगर इनेबल होगा, देखिए यहाँ पर मैं आपको कंटिन्यू थ्री प्रेस करके दिखाता हूँ, वन टू थ्री। देखिए ये Emergency कॉल लगने वाला है सात सेकंड के अंदर। मैं स्टॉप कर दूंगा, मुझे नहीं लगाना है, ठीक है, मैंने कैंसिल कर दिया। तो इसी वजह से वहाँ पर वो नोटिफिकेशन आता है। तो आप यहाँ पर इसे बंद कर देंगे तो फिर ये नहीं आएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।